सूरज मुखी की दुनिया की इस रोमांचक यात्रा में आपका स्वागत है यदि आप यहां नए हैं तो आकरशक वनस्पतियों और जीवों पर हमारे नवीनतम वीडियों के साथ अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब बटन और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना ना भूले क्या आप जानते हैं कि सूरज मुखी केवल एक सुन्दर दिखने वाले प्लांट्स नहीं है ये आश्चारेजनक पौधे ना केवल अपनी जीवन्त पीली पंखुडियों और विशाल उचाय के लिए जाने जाते हैं बलकि हेलियोट्रोपिजम प्रदर्शित करने की उनकी उलेखनियक शमता के लिए भी जाने जाते हैं अपने शुरुआती विकास चरणों के दोरान सूरज मुखी वास्तव में सुबह उकते सूरज के बाद पूर्व की ओर मुड़ते हैं और फिर दिन बढ़ने के साथ पश्चिम की ओर मुड़ जाते हैं जिससे आकाश में सूर्य की गती पर नजर रखी जाती है ये घटना जिसे हेलियोट्रोपिजम कहा जाता है तने में विशेश कोशिकाओं द्वारा संचालित होती है जो सूरज की रोष्णी पर प्रतिक्रिया करती है शाम को सूरज मुखी फिर से खड़ा हो जाता है और फिर से पूर्व की ओर मुख करके अगले सूर्योदे का स्वागत करने के लिए तैयार हो जाता है सूरज मुखी न केवल हमारी आँखों को प्रसन करते हैं इतिहास और संस्कृती में भी उनका एक विशेश स्थान है उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी सूरज मुखी की खेती हजारों वर्षों से करते आ रहे है सूरज मुखी के बीज पारंपरिक चिकिटसा में उप्योग किये जाते थे बाद में जब यूरोपिये निवासियों ने उत्तरी अमेरिका में सूरज मुखी को देखा तो वे उनकी सुन्दर्ता और उप्योगिता से इतने मोहित हो गए कि वे उन्हें यूरोप ले आए आज सूरज मुखी खुशी, वफादारी और जीवन के प्रती उज्वल द्रिष्टिकोन का प्रती बन गए हैं सूरज मुखी केवल सुन्दर फूल नहीं है, बल्कि वे साधन संपन समस्या समाधान करता भी है इन अविश्वस्निय पौधों ने अपने पर्यावरण में भारी धातू प्रदूशन से निपटने का एक अनूठा तरीका विक्सित किया है हाँ, आपने सही सुना सूरज मुखी में मिट्टी से सीसा और आसनिक जैसी भारी धातूओं को नकारात्मक रूप से प्रभावित किये बिना अवशोशित और जमा करने की क्षमता होती है फाइट और अमिडियेशन नामक ये प्रक्रियानना केवल मिट्टी को साफ करती है बलकि दूशित शेत्रों के पुनरवास में ला सकती है सूरज मुखी केवल इंसानों के लिए ही नहीं बलकि बन्यजीवों के लिए भी खाना उपलब्द करते हैं जब सूरज मुखी खिलते हैं और अपने बीज पैदा करते हैं तो वे पक्षियों, कीडों और अन्य जानवरों के लिए एक स्वादिष्ट बुफे बन जाते हैं फिंच और गौरईय जैसे पक्षी पोशक तत्वों से भरपूर बीजों को पसंद करते हैं और अकसर उन पर दावत करते हैं जबकि मधुमक्खियों और तिकलियों जैसे कीडे सूरज मुखी के जीवन्त फूलों से अमरित का आनन लेते हैं बीज पूरी तरह से खा जाने के बाद भी मजबूत सूरज मुखी के डंठल छोटे जीवों के लिए घर के रूप में काम करते हैं और कठोर मौसम की स्थिती के दौरान वन्य जीवों को आश्रय प्रदान करते हैं वास्तव में सूरज मुखी जैव विवित्ता का स्वर्ग है सूरज मुखी केवल दिखने में ही सुन्दर नहीं होते बलकि वे प्रकृती के रखवाले भी होते हैं सूरज मुखी में एक अद्भुत क्षमता होती हैं जिसे हेलियोट्रोपिजम के रूप में जाना जाता है पूरे दिन वे सूरज का सामना करते हैं आकाश में सूरज की गती को ट्रैक करने के लिए अपने फूलों को घुमाते हैं सौर ट्रेकिंग के रूप में जानी जाने वाली यह घटना ये सुनिश्चित करती है कि सूरज मुखी को अधिक्तम सूर्य का प्रकाश मिले जो उनकी वृद्धी और विकास के लिए महत्वपोर्ण है रात के दौरान जब सूरज दिखाई नहीं देता है सूरज मुखी खुद को पुनः व्यवस्थित करते हैं तैयारी के लिए पूर्व की और मुव करते हैं यह व्यवहार फूल के तने में एक सरकेडियन लेद्वारा संचालित होता है जो पूरे दिन सूरज के पत का पता लगाने में मार्ग दर्शन करता है सूरज मुखी ना केवल खिलने में सुन्दर होते हैं उनमें एक रहस्य में फाइबोनेची अनुक्रम भी होता है यदि आप सूरज मुखी के बीज पैटन को करीब से देखते हैं तो आपको एक दिलचस्ट स्ट्रक्चर मिलेगा सूरज मुखी के बीज एक सरपिल पैटन में सेट होते हैं जो फाइबोनेची अनुक्रम का अनुसरण करते हैं एक गणितीर श्रिंखला जहां प्रत्येक संख्या दो पूर्ववर्ती संख्याओं का सम है सूरज मुखी ना केवल मनुश्यों द्वारा प्रशन सित है बलकि मधुमक्खियों के साथ भी उनका एक अनोखा रिष्टा है सूरज मुखी को मधुमक्खी के अनुकून पौधा माना जाता है सूरज मुखी की पंखुडियों का जीवन्त पीला रंग दूर से मधुमक्खियों को आकरशित करने के लिए एक प्रकाशस्तम्प के रूप में कार्य करता है जो उन्हें पराग और अमरत इकठा करने के लिए आमंतरित करता है मधु मख्या अंजाने में फूलों के बीच पराग स्थानांतरित करती हैं, जो सूरज मुखी के प्रजनन चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं ये फूलों और उनके परागनकों के बीच सुन्दर साजेदारी का एक रोमांच कारी उदाहरण है, जो पौधे और मधुमक्खी दोनों की आबादी का समर्थन करता है सूरज मुखी की खेती की ना केवल भोजन के लिए बलकि औशधिय और आपचारिक उद्देश्यों के लिए भी की जाती है पुराने समय में सूरज मुखी का आध्यात्मिक महत्वथा जो शक्ती, उर्वर्ता और सूर्य से संबंध का प्रतीप था सूरज मुखी केवल पक्षियों के लिए भोजन नहीं है, वे मानव पोशन और कल्यान में भी योगदान देते हैं सूरज मुखी के बीज एक पौश्टिक पावाहाउस है, जो स्वस्थ प्रोटीन, फाइबर और विभिन, विटामिन और खनिज जैसे आवश्यक पोशक तत्मों से भरे होते हैं इसके अतिरिक्त, बीच से निकाला गया सूरज मुखी तेल, अपने उच्छ धूम्रपान बिंदू और हलके स्वात के कारण खाना पकाने और भोजन तैयार करने में व्यापक रूप से उप्योग किया जाता है सूरज मुखी तेल ना केवल दिल के लिए स्वास्थ है बलकि दुनिया भर में विभिन पाक व्यंजिनों में एक महत्वपोन घटक भी है ये थी सूरज मुखी के बारे में कुछ दिल्चस्प जानकारी तत्यों पर आधारित हमारा वीडियो यही पर समाप्थ होता है हमें आशा है कि आपने इन अविश्वसनिय सूरज मुखी के बारे में कुछ नया सीखा होगा यदि आपने इस वीडियो का आनंद लिया है तो हमारे नवीनतम वीडियो के साथ अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब बटन और नोटिफिकेशन आइकन वाले बटन को अवश्य दबाएं और यदि आपके पास कोई अन्य रोचक तथ्य है तो हमें नीचे टिपणी में बताएं अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट factober.com को विजीट करें झाले आपके लिए अन्य नहीं में भीचेशन आपके लिए हमें